नमस्कार, आप देख रहे हैं ghamasan डॉट कॉम। मैं हूं आपके साथ दीक्षा भानुप्रिय। भुखमरी की कगार पर खड़ी है air india को क्यों नहीं मिल रहा है पेट्रोल? चार हजार पाँच सौ करोड़ रुपए चुकाने हैं। सरकारी एयरलाइन air india की आर्थिक स्थिति काफी बुरे दौर से गुजर रही है। आलम यह है कि कंपनी पर तीन तेल कंपनियों का चार हजार पाँच सौ करोड़ रुपए से अधिक का बकाया है, जिसे बीते साल कई महीनों से नहीं चुकाया गया है, जिसके चलते तेल कंपनियों ने पांच एयरपोर्ट पर ईंधन नहीं देने पर रोक लगा दी है।
इस एयरलाइन के रांची, मोहाली, पटना, विशाखापट्टनम, पुणे और कोचीन में air india के हवाई जहाज़ों को ईंधन नहीं मिलेगा। एक वरिष्ठ अधिकारी के मुताबिक air india को नब्बे दिन का क्रेडिट पीरियड मिलता है, लेकिन हवाई कंपनी ने दो सौ दिनों से किसी तरह का भुगतान नहीं किया है, जिसके बाद कंपनी को ये कदम उठाना पड़ा है। हालांकि air india ने तेल कंपनी को साठ करोड़ रुपए की पेशकश की थी, जो कि बकाया राशि के मुकाबले काफ़ी कम है। इंडियन ऑयल के प्रवक्ता का कहना है कि गुरुवार शाम से ईंधन आपूर्ति पर रोक लगाई गई है। हम हवाई कंपनी के संपर्क में हैं, जल्द ही इसका समाधान निकाल लिया जाएगा। वहीं तेल कंपनियों ने ईंधन की सप्लाई रोकने से पूर्व air india को पत्र भी लिखा था, लेकिन इसका कंपनी ने कोई जवाब नहीं दिया था। तेल कंपनियों का कहना है कि जब तक उनको सरकार की ओर से कोई वित्तीय सहायता नहीं मिलती, जब तक air india को पूरी सरकारी सहायता दी जाती है। इधर केंद्र सरकार air india में सौ फीसदी हिस्सेदारी बेचने की तैयारी कर रही है। कंपनी के बिगड़ते वित्तीय हालात को देखते हुए सरकार ये कदम उठाने जा रही है। बताया जा रहा है कि सरकार की ओर से गठित मंत्री समूह इस विषय में एक सप्ताह के भीतर फैसला ले सकता है। मंत्री समूह में गृह मंत्री अमित शाह, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण, रेल मंत्री पीयूष गोयल और नागर विमानन मंत्री हरदीप सिंह पुरी शामिल हैं। गौरतलब है कि इससे पहले के कार्यकाल में सरकार ने air india में छिहत्तर फीसदी बेचने की तैयारी की थी, लेकिन तब किसी ने हिस्सेदारी खरीदने में रुचि नहीं दिखाई थी।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.